अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ ramzanspecial chicken samosa और उसके लिए इंग्रेडिएंट्स जो हमें चाहिए, सबसे पहले हम एक कढ़ाई में ऐड करेंगे आधा कप ऑयल और फिर उसमें ऐड करेंगे एक कप बॉइल्ड चिकन और अब इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैं इसको लो फ्लेम पे फ्राई करूँगी। ये चिकन समोसे की बहुत ही इजी और quickrecipe है जो कि आपका टाइम भी बहुत बचाएगी। हमारा चिकन थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज एक कप और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून नमक और फिर ऐड करेंगे गरम masala हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी काली मिर्च हाफ़ टी स्पून। यहाँ पे मैंने चॉप की हुई हरी मिर्च ली है तकरीबन वन टेबल स्पून और हरा प्याज ऐड करेंगे एक कप। एंड पे ऐड करेंगे धनिया चॉप किया हुआ एक कप। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम इसको पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। आप देख सकते हैं कि मटेरियल हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको रूम टेम्परेचर पे रख देंगे ताकि ठंडा हो जाए। यहाँ पे मैंने लिया है मैदा तकरीबन तीन खाने के चम्मच। अब हम आहिस्ता आहिस्ता इवनली इस पर पानी ऐड करते रहेंगे और तब तक थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जब तक इसकी स्मूथ पेस्ट ना बन जाए। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरी ये रेसिपी अपने फ्रेंड्स और फैमिली सबके साथ शेयर करिएगा। यहाँ पे लिए है हमने samosa शीट। अब मैं आपको बताऊंगी कि हम इसकी फ़ोल्डिंग कैसे करेंगे। ये बहुत ही इजी वे मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे आपको सिखाने के लिए। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना प्रिपेयर किया हुआ मटेरियल जिसको हमने पहले ही रूम टेम्परेचर में रख के ठंडा कर लिया था। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके रोज़े बहुत अच्छे जा रहे होंगे। प्लीज़ हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। यहाँ पे हमारे समोसे की फिलिंग हो चुकी है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। हमारे समोसे रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको करेंगे फ्राई। यहाँ पे लिया है मैंने ऑयल फ्राइंग के लिए। अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करूँगी और तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ना हो जाए। आपने समोसों को साड़ना नहीं है, बहुत ही एहतियात से फ्राई करना है। जैसे ही इसकी एक साइड ब्राउन होगी आपने फ़ौरन इसकी साइड चेंज कर देनी है।
आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से इनको फ्राई किया है, इनका कलर भी लाइट गोल्डन हो चुका है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। मैं आपके लिए कल एक और न्यू रेसिपी लेके आऊँगी। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।